Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, ये previous year question paper के जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं आपके Physical Education किसी भी competitive exam TGT, PGT, LT, KVS, NVS में, उन सभी टॉपिक के एक एक प्रश्न आपके समक्ष टॉपिक वाइज प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, ये सीरीज नंबर 27 है। तो दोस्तों, एक बात और कहना चाहूंगी दोस्तों कि यदि आप TGT, PGT, KVS, NVS, LT के सिलेबस के अनुसार तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अनुसार है। सभी वीडियोज को आप वॉच करके अपनी तैयारी को एकदम बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। एंड दोस्तों, MCQ भी डेली बेसिस पे देख सकते हैं, अपना प्रैक्टिस लगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों से। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार स्वास्थ्य क्या है? तो दोस्तों, केवल आंसर बता रही हूं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार उन, उसके परिभाषा के अनुसार स्वास्थ्य जो है रोग या निर्बलता का, option number C correct answer है, स्वास्थ्य रोग या निर्बलता का मात्र अभाव नहीं है, वरन शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक कल्याण की पूर्ण अवस्था है। विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या मानता है कि केवल आपको कोई रोग नहीं है, निर्बल नहीं है, ये लोग सामान्य जनमानस के लोग कहते हैं ये इसको कोई बीमारी नहीं है। यदि आप मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है, सामाजिक रूप से स्वस्थ नहीं है, शारीरिक रूप से, तो तीनों चीज आता है एक स्वास्थ्य के अंतर्गत WHO के नजरिए में। ठीक है, इसकी पूरी परिभाषा है कि स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तौर पर पूरी तरह स्वस्थ होने की अवस्था है। स्वास्थ्य का ऐसा स्तर हासिल करना इंसानी जिंदगी का मनोरथ होना चाहिए जो कि हर व्यक्ति को सामाजिक व आर्थिक तौर पर उत्पादित जीवन जीने के योग्य बनाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बालक बालिकाओं में भिन्नता का आधार क्या है? दोस्तों, बालक बालिकाएं सिर्फ एक ही आधार पर भिन्नता कर सकते हैं, उनमें लिंग भेद के अलावा, और किसी कार्य पर आप उनमें भिन्नता नहीं कर सकते। जो बालक कर सकता है वो बालिका भी कर सकती है, ठीक है, इसलिए उसके लिंग भेद के आधार पर ही भिन्नता बस दर्शाना चाहिए। और ये भी करेक्ट आंसर है option number C. Next question है, व्यायाम का श्वसन संस्थान पर होने वाला प्रभाव है। हम व्यायाम करते हैं तो हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है? इच्छा शक्ति में वृद्धि, श्वसन क्रिया की दर में कमी, सहन शक्ति में वृद्धि, उपयुक्त सभी। आप ही बताइए दोस्तों इसमें कौन सा आंसर सही है, कौन सा ऑप्शन सही है? तो दोस्तों इसमें option number D correct answer है, उपयुक्त सभी। जब हम व्यायाम करते हैं तो हमारी इच्छा शक्ति में वृद्धि होती है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, एंड हमारी श्वसन दर जो होती है वह कमी होती है। दोस्तों जितना ही श्वसन दर कम होगा आप उतना ही शांत और अच्छे दिमाग वाले होंगे। तो श्वसन दर में कमी होती है, सहन शक्ति में वृद्धि होती है, ये सभी ऑप्शन सही है, उपयुक्त नंबर, उपयुक्त सभी। दोस्तों नियमित व्यायाम करने पर श्वसन तंत्र पर बहुत सारे प्रभाव पड़ते हैं, जैसे हमारी इच्छा शक्ति में वृद्धि हो जाती है, टाइडल वायु की क्षमता यानी कि जो प्राण वायु होती है ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता बढ़ती है, श्वसन क्रिया दर में कमी होती है, डायफ्राम एवं मांसपेशियों में मजबूती आती है, दूसरे श्वास सेकेंड विंड में देरी होती है और सहन शक्ति में वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शैक्षणिक व्यायाम है। शैक्षणिक व्यायाम क्या है? योगासन, मार्चिंग, मुक्त हस्त व्यायाम, ये सभी शैक्षणिक व्यायाम है। Option number D correct answer. Next question है दोस्तों कि शरीर की रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को कहते हैं। जैसा कि इस कोरोना काल में इस शब्द से हर एक व्यक्ति परिचित हो गया है, इम्यूनिटी पावर से, रोग प्रतिरोधक क्षमता। शरीर के रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को क्या कहते हैं? रोग प्रतिरोधक क्षमता कहलाती है। इस क्रिया का संपादक मुख्यतः लिम्फोसाइट द्वारा किया जाता है, जो मुख्यतः डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रक्त कणिका में, व्हाइट ब्लड सेल्स में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक स्वस्थ शरीर का सामान्य ताप क्या होता है? जैसा कि आप सबको पता होगा अंठानवे पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट एंड सेल्सियस में पूछेगा तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। एंड दोस्तों जो हमारे शरीर में जो तापमान नियंत्रण करता है मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा करता है? ये हाइपोथैलेमस के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसी धमनी जो अशुद्ध रक्त हृदय से लेकर फेफड़ों तक पहुंचाती है उसे हम क्या कहते हैं? हृदय से लेकर फेफड़ों तक अशुद्ध रक्त को कौन पहुंचाता है दोस्तों शुद्ध होने के लिए? फुफ्फुसीय धमनी, फुफ्फुसीय धमनी पहुंचाती है, यानी पल्मोनरी धमनी भी उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक स्वस्थ व्यक्ति के में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या होती है, कितना होता है श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या? सात हजार से ग्यारह हजार प्रति cubic millimetre. Option number B correct answer. श्वेत रुधिराणु या उसको ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी को कहते हैं, या लाल रुधिराणु से बड़े किंतु संख्या में कम होते हैं, रंगहीन और केंद्रकीय यानी इसमें केंद्रक पाए जाते हैं, जबकि आरबीसी में नहीं पाए जाते हैं। एक कुल रुधिराणुओं का जीरो दशमलव एक परसेंट होता है दोस्तों, और जबकि आरबीसी संतानवे अंठानवे परसेंट होता है कुल रुधिराणु का। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में इनकी संख्या पांच हजार से ग्यारह हजार तक प्रति क्यूबिक मिलीलीटर होता है। ऑप्शन में सात से ग्यारह दिया है इसलिए वही सही होगा। इनकी संख्या के अत्यधिक कम हो जाने को ल्यूकोपिनिया कहते हैं और अधिक हो जाने को ल्यूकोसाइटोसिस कहते हैं। जब शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या अत्यधिक कम हो जाए तो उसको ल्यूकोपिनिया कहते हैं और अत्यधिक अधिक हो जाए, बहुत अधिक हो जाए तो ल्यूकोसाइटोसिस बोलते हैं। कम होने पर ल्यूकोपिनिया, ज्यादा होने पर ल्यूकोसाइटोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लक्ष्य हृदय गति यानी लक्ष्य हृदय दर की गणना हेतु सूत्र है। तो इसमें option number D correct answer है दोस्तों, 220 माइनस उम्र गुणे सत्तर परसेंट। दो सौ बीस में से आप उम्र घटा देंगे और सत्तर से गुणा कर देंगे, वही आपका आ जाएगा। सत्तर परसेंट निकाल देंगे, वही आपका आंसर आ जाएगा, लक्ष्य हृदय गति दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सामान्यतः दो से तीन गुणा सांद्रता बढ़ाने के लिए आहार प्रणाली को तैयार करना, जो कि मांसपेशी ग्लाइकोजन के एकत्रीकरण को बढ़ाता है, इसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है ग्लाइकोजन लोडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोपिंग परीक्षण के लिए किसका नमूना लिया जाता है? दोस्तों डोपिंग परीक्षण के लिए इसमें दो ऑप्शन दे दिया है, रक्त भी दे दिया है, जबकि ज्यादातर डोपिंग परीक्षण के लिए यूरिन और रक्त दोनों का परीक्षण लिया जाता है, लेकिन ज्यादातर यूरिन का ही लिया जाता है, इसलिए इसमें यूरिन ही सही आंसर होगा। बट इसमें रक्त भी दे दिया है, इसलिए रक्त भी होगा, बट क्या होता है कि जब यूरिन से परीक्षण नहीं मिल पाता है तब ऑप्शन होता है रक्त से परीक्षण लेने का। तो डोपिंग परीक्षण के लिए किसका नमूना लिया जाता है? तो यूरिन का। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? जननिक पर कि सांस्कृतिक पर कि जैविक पर कि सामाजिक पर? तो मुख्यतः स्वास्थ्य जो है वो जैविक पर निर्भर करता है। सामान्यतः मुख्यतः जैविक कारणों द्वारा निर्धारित होता है स्वास्थ्य, अर्थात हम क्या खाते हैं, किस प्रकार के वातावरण में रह रहे हैं और वे वातावरण किस प्रकार के रोग कारक सूक्ष्म जीवों से युक्त है। अतः स्पष्ट है कि ये जैविक कारण ही अंततोगत्वा ऐसे जीनों के अभिव्यक्त, एक्सप्रेस या सुसुप्त होने का कारण बनते हैं और स्वास्थ्य में स्वास्थ्य में गिरावट आने की संभावना बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य का अर्थ है।
दोस्तों, स्वास्थ्य का अर्थ क्या है? आंतरिक शक्ति की क्षमता है कि अमीर होना है, कि स्वस्थ रहना है, कि सुडौल रहना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आंतरिक शक्ति की क्षमता। फिटनेस या स्वास्थ्य वह स्थिति है जो व्यक्ति द्वारा किए जा सकने वाले कार्यों की डिग्री या परिणाम को लक्षित करे। फिटनेस व्यक्तिगत मामला है। यह प्रत्येक व्यक्ति को उसकी अंतः शक्ति के साथ अत्यधिक प्रभावी तरीके से क्रियान्वित करने की योग्यता प्रदान करती है। कार्य करने की क्षमता या योग्यता फिटनेस के शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक एवं सामाजिक तत्वों पर निर्भर करती है। ये सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं एवं परस्पर आश्रित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फिटनेस क्या है? किसी की अंतः शक्तियों की क्षमता की धनी, स्वस्थ, सहरा बदन। तो इसका भी सही आंसर है किसी की अंतः शक्तियों की क्षमता। निम्नलिखित में से किसी स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता का घटक नहीं माना जाता है? तो किसको नहीं माना जाता है दोस्तों? लचीलापन, शारीरिक संरचना, मांसपेशी सहिष्णुता, ये सब स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता से है। बट गति जो है option number C correct answer है इसमें। इसमें गति जो है motor skill related physical fitness है, तो इसमें गति आपका सही ऑप्शन होगा। दोस्तों लचीलापन, शारीरिक संरचना यानी कि बॉडी कंपोजिशन, मांसपेशी सहिष्णुता, ये सब आपके स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता के घटक हैं। निम्नलिखित में से कौन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस घटक है? इसमें आपको छाटना है दोस्तों। ये जो Sports training से क्वेश्चन आता है ना, स्टूडेंट्स को हिला के रख देता है। इसमें बहुत ही दिमाग लगाने की आपको जरूरत होती है, कॉन्सेप्ट को समझना होता है। तो इसमें आपको समझना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस घटक है। तो स्वास्थ्य संबंधी पूछा है दोस्तों, health related, motor skill related नहीं। इसमें आपको मोटर स्किल रिलेटेड यदि आपको याद है या समझ गए हैं तो स्वास्थ्य संबंधी आप अपने से छाट लेंगे। तो दोस्तों इसमें प्रतिक्रिया क्षमता यानी कि कोऑर्डिनेशन एबिलिटी, चपलता यानी एजिलिटी, गति यानी स्पीड, ये तीनों के तीनों आपके motor skill related physical fitness हैं। जबकि शरीर संरचना यानी बॉडी कंपोजिशन जो है वो हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस है। Option number D correct answer. Next question है दोस्तों कि मोटर फिटनेस के निम्नलिखित घटकों में से कौन सा घटक प्रशिक्षण जैसे कारकों से कम से कम प्रभावित होता है?
मोटर फिटनेस के निम्नलिखित घटकों में से कौन सा घटक प्रशिक्षण जैसे कारकों से सबसे कम प्रभावित होता है? तो दोस्तों सबसे कम प्रशिक्षण किसकी आवश्यक, किसमें आवश्यकता होती है? गति, स्पीड में। उसमें आपको क्या प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है? दौड़ना तो है और उसमें प्रशिक्षण लेने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है। मतलब सब जितने भी गेम्स हैं, स्किल्स हैं, सबसे कम प्रशिक्षण आपको गति में ही सीखना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से स्वास्थ्य के सर्वोत्तम सूचक की पहचान कीजिए। स्वास्थ्य की सर्वोत्तम सूचक क्या है इसमें? ताकतवर मांसपेशियां, मोटा होना, लंबे समय तक सोना, अधिक मात्रा में खाना खाना। तो इसमें तो आंसर एकदम दिख रहा है दोस्तों, मोटा होना तो अच्छा स्वास्थ्य का द्योतक नहीं है, लंबे समय तक सोना भी अच्छा नहीं है, अधिक मात्रा में खाना खाना भी अच्छा नहीं है। तो इसका option number A correct answer, ताकतवर मांसपेशियां ही आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से क्या स्वास्थ्य से जुड़ा फिटनेस घटक है? इसमें आपको छांटना है कि स्वास्थ्य से जुड़ा फिटनेस घटक क्या है। प्रतिक्रिया योग्यता, फुर्ती, तेजी तीव्रता, पेशी सहनशील शक्ति। इसमें दोस्तों प्रतिक्रिया योग्यता जो कोऑर्डिनेशन एबिलिटी है, फुर्ती यानी कि एजिलिटी है, तेजी तीव्रता यानी स्पीड है, ये तीनों के तीनों आपकी motor skill related physical fitness है। एंड ऑप्शन नंबर डी पेशीय सहन शक्ति, ये हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस है। तो option number D correct answer यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का प्रमुख घटक है। स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का प्रमुख घटक इसमें कौन है दोस्तों? कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस, बॉडी कंपोजिशन, मांसपेशी शक्ति, लचीलापन। दोस्तों इसमें ऑप्शन चारों के चारों स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक दक्षता के घटक है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे पूछा क्या है, सबसे प्रमुख घटक कौन है? तो इसमें कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस यानी हृदय और श्वसन की क्षमता जो होती है वो सबसे मुख्य होती है स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक घटक में। यानी कि सभी शारीरिक दक्षता के घटक हैं, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी का प्रमुख घटक कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस है। यह हृदय की काम कर रही पेशियों को रक्त प्रवाहित करने की एवं इसे उपयोग में लाने की क्षमता लंबी दूरी की दौड़े, तैराकी आदि को प्रदर्शित करती है। यह एंड्योरेंस लेवल को बढ़ाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बाइसेप्स ब्रांची और लैटिसिमस डोर्सी मांसपेशियां विकसित करने के लिए कौन सा अभ्यास लाभदायक है?
तो बाइसेप्स ब्रांची दोस्तों जो हमारे बाइसेप्स के थोड़ा हमारी कोहनी पर बाइसेप्स के बाद जो बाइसेप्स ब्रांची होती है उसी से जुड़ा होता है। एंड जो लैटिसिमस डोर्सी हमारे पीठ की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है वो किसको विकसित करने की मांसपेशियां विकसित करने के लिए कौन सा अभ्यास लाभदायक होता है दोस्तों? तो यहाँ पे सही ऑप्शन होगा पुलअप्स। पुलअप्स में जब आप ऊपर नीचे इसे खींचते हैं अपने आप को, वहां पे आपको लैटिमस डोर्सी पीठ की मांसपेशी एंड बाइसेप्स ब्रांची जो हमारे बांह की मांसपेशी है वो ज्यादातर विकसित होता है, मजबूत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्राणायाम में रेचक का अर्थ है। दोस्तों जैसा कि तीन प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, कौन कौन से तीन घटक होते हैं? पूरक, कुंभक, रेचक। तो प्राणायाम में रेचक का क्या अर्थ है? तो option number B correct answer होगा सांस छोड़ना। दोस्तों प्राणायाम दो शब्दों के मेल से बना है, प्राण प्लस आयाम। इसका शाब्दिक अर्थ होता है श्वास को नियंत्रित करना। प्राण का अर्थ होता है श्वास। और प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, तीन अंश होते हैं, पूरक, कुंभक, रेचक। पूरक का अर्थ होता है श्वास लेना, रेचक या कुंभक का अर्थ होता है श्वास को अंदर रोक के रखना, एंड फिर सबसे लास्ट में रेचक होता है श्वास को धीरे धीरे बाहर निकालना। तो पूरक, कुंभक, रेचक यानी श्वास लेना, श्वास रोकना, श्वास को बाहर निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्राणायाम का तात्पर्य है क्या है? प्राणायाम का तात्पर्य ज्ञानेंद्रियों का अनुशासन, की एकाग्रता, की चिंतन, की श्वसन। तो प्राणायाम का अर्थ ही होता है दोस्तों श्वसन पर नियंत्रण करना। तो इसका अर्थ होगा, तात्पर्य होगा श्वसन। Option number D correct answer. दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए जिससे मुझे नया मोटिवेशन मिलता रहे। आपके लिए मैं वीडियो डेली बेसिस पे लाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसको नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।